बारिश की स्थिति पर CM KCR ने की उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने राज्य में लगातार हो रही भारी बारिश को लेकर सोमवार को उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने तेलंगाना राज्य के रेड, येलो एंड ऑरेंज चेतावनी जारी की है। राज्य के आठ जिलों में रविवार से भारी से बेहद भारी बारिश हो रही है। मुख्यमंत्री ने सभी अधिकारियों, विधायकों और मंत्रियों को हाई अलर्ट पर रहने और जरूरत पड़ने पर समय पर बचाव अभियान चलाने के निर्देश दिए। गोदावरी नदी का जलस्तर 48 फुट के स्तर को पार कर जाने के बाद दूसरी बार बाढ़ की चेतावनी जारी की गई है। अधिकारियों ने सोमवार को इसकी जानकारी दी। अधिकारियों को इसका संज्ञान लेने और आवश्यक उपाय करने का भी निर्देश दिया गया है। 11 जुलाई को सुबह छह बजकर दस मिनट बजे गोदावरी का जलस्तर 48 पर पहुंच गया। दूसरी चेतावनी जारी की गई। पूर्वानुमान ने और वृद्धि का संकेत दिया। सभी बाढ़ अधिकारी गोदावरी बाढ़ नियमावली के अनुसार कार्रवाई करते हैं। आदेश पढ़े। डॉट आईएमडी ने रविवार को भविष्यवाणी की थी कि तेलंगाना में अगले 24 घंटों तक बारिश जारी रहने की संभावना है। आठ जिलों जयशंकर, भूपालपल्ली, मुलुगु, मंचेरियल, भद्राद्री कोठागुडेम, निजामाबाद, निर्मल, आदिलाबाद और राजधानी हैदराबाद के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया था। अलर्ट के बाद केसीआर ने राज्य में लगातार दो दिनों तक लगातार भारी बारिश के खिलाफ मौसम विभाग की चेतावनी के मद्देनजर शीर्ष अधिकारियों को जानमाल के नुकसान को रोकने के लिए तत्काल उपाय करने का आदेश दिया था। केसीआर ने घोषणा की थी कि प्रारंभिक उपायों के तहत सभी शैक्षणिक संस्थान सोमवार से बुधवार तक तीन दिनों के लिए बंद रहेंगे। मुख्यमंत्री ने रविवार को प्रगति भवन में शीर्ष अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी की और भारी बारिश के मद्देनजर राज्य के तालाबों, बांधों और जलाशयों में पानी की स्थिति के बारे में जानकारी ली। उच्च अधिकारियों को निचले इलाकों और बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में किए जाने वाले सुरक्षा उपायों के बारे में निर्देश जारी किए गए। मुख्यमंत्री कार्यालय सीएमओ के अनुसार बिजली विभाग, पंचायत राज, सड़क और भवन विभाग, पुलिस, चिकित्सा और शिक्षा विभागों को सतर्क रहने और उचित सुरक्षात्मक उपाय करने के लिए कहा गया है।